आज्यास व्हालो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर चावडा आज आपसे रिस्क्रस करूँगा औरिकूलो ट्रेंगर के वारे में फ्रैन्स ऑ्रिकूलर थ्रेपी में ट्रेंगर्स की बह। बहुत सीदेगिस हैं, बहुत मैत्व है, कुछ particular triangles बन के treatment को बहुत महत्र बना देती हिं और वो अलगल functions के लिए अलगल location है, triangle का मतलब होता तीन points मिल के rectangle बनाएगे और वो किसी result को और बहुत बनादेंगे, better बनादेंगे, improved बना देंगे, जो थी करेंग्ल वैस्ट जो ईड़नूना है व्योंद निया कि उख ट्रियंग्ल है युद्सर्ट के ऊपर कुई प्रॉल्म पॉब्लब्ब्र करेंग्ल करेंग्ल में कोई तुर्ड वगtså ज़ी रखेंग आप सब्सब्राइब को जानते हैं जो जो प्रैंगल है जो बोड़ित करेंग में पॉड़ित प्रॉलम सें उनके लिए बहूत अची एक नोज हो ट्रैंगल है एक speed hearing triangle है जिनको सुनने में को problem है उसके लिए बहुत अचा results है और friends एक इन सभी के particular location है मैं आपको उनकी location और उनके function आपको बताऊँगा किस triangle का क्या function है आपको कब यूज होनी है शोल्डर ट्रेंगल जैसे नाम इंडिकेट करता है शोल्डर में कोई problem हो आपको अपने यूज करनी है पेन हो या stiffness हो नेक में या शोल्डर में सर्वाइकल वर्टीबरा में कोई problem हो या spondylosis की problem हो या shoulder में arthritis की problem हो या fibromyalgia हो आप कोई problem हो तो आप ये triangle यूज करेंगे फ्रेंट्स इसके लिए 3 points है C3, C4, C3, C4 के बीच में आप लगा देंगे कलेविकल पर लगाएंगे और large auricular nerve पर लगाएंगे सो फ्रेंट्स अब इस model through में आप ये बताऊंगा कि इसके shoulder triangle के तीन कौन कौन से point है फ्रेंट्स ये थैं C3, C4 क्यों हो यहां लेकि यहां तक cervical के साथ से बटीबरा होती है C3, C4 center में आएगा यह है क्लेविकल यह के इसके अंदर सटार्टिंग पॉइंचे पॉइंट दाता है और ग्लेविकल से नीचे ओता है large auricular nerve तो यह ट्रेंट्स इत्रेंगल बन गई यह यह ट्रेंगल बन गई एक दो और तीन यह ट्रेंगल बन गई shoulder related کوئی issue है आप ये 3 point लगाएंगे आपको results बहतर होंगे permanent होंगे और relapse नहीं होंगे तो friends ये लगाने जरूरी है